नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते। दोसों भगवान ने खोल दिये आपके नए दर्वाजी। दोसों सिर्फ यह छे बातों को ध्यान से सुन लिजीगा। हैं कि दोगा का श्मी का सब्सक्राइबाबन डुक्त और ज्या-धूंक अगीगन मोफट हैं दोस्व चब फच्शने के बर दोस्मेय खलता है यह Kült नोब होगावान का सब्सक्राइब यूठ्यक्त होगाद उनिया खोल दी हैं दोटो धूर्याइब चीजें रख दिए हैं बशड़ते अब आपकी जरूद होती है किनका लाब उठाने का जया दोस्तों दरसल दुस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके कंड़ी में लाब के जरुद होती है कि श्रभी शमयों का बहुत ही अच्छी त्रिकेशे श्रदिपयोग में लाएं यह दोस्तों और इन श्रभी के लिए आपको छे बीसेज बातों का ध्यान रखना होगा जो कि दोस्तों आज के इसी वीडियो में हम आपको बहुत ही विस्तार से समझाने वाले ह कुली मिशना करें और शुरू सरी कर अंतर तक दिखेगा यह बातों को अगर आप शमझ गए तो दोस्तों यकीन मानिए बगवान श्रदेब की किरपा तो आपकी जुनकाल पर रहेंगी साथे साथ दोस्तों आपको अपने जुनकाल में ऐसी कुछिया मिलेंगी कि शब अपने बातों में आपको लाव मिलेंगे बहुत सारी चेत्रों में आपको परगती भी मिलने वाली है तो दोस्तों एक बड़ी खुशकबरिया आपको मिलने वाली है कौन-कौन शे बातों में आपको शावधन रेना होगा आपको लाग होगा बहुत ही गहरी तरीके से बहुत जिए घरаг गोच्छटल पर नन्यमित है तो दोस्तों जाना है कि तेरा मेरा करते एक दिन चले जाना है जो भी कामाया है यह रह जाना है कर ले कुछ अच्छे कर्म शाद तेरे यही जाना है रोने से तो आशु भी पराय हो जाते हैं लेकिन मुश्कुराने से पराय भी अपने हो जाते हैं मुझे वो रिष्टे पशंद है जिन में मैं नहीं हम हो इंशानियत दिल में होती है हैशियत पे नहीं उपरवाले कर्म देटा है तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का याग्यान अगर आपके दिल को चूग वया हो शर्चा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक प्रेम शेकर दें और इनके लिए कमेंड बॉक्स मिलिक दें जय श्री कृष्णा राधे राधे तो आपके कुण्डली में जो गरहों की सुविस्ति बने हैं जो भगवान श्रीदेव ने नए नए दरवाजी खुल दिये हैं तो दोस्तों इनमें आपको कौन-कौन से खुशकवरी मिलने वाली है शादि कौन से छे विशे शावधनी अश्में आपको रखने होंगे शबी बातें बहुत ही तर्केश बात करेंगे उन्ованतों अरंति देखेएगा कि दोस्तों में कुछ इसे बातें बताएंगे ज मात मीसन भेजसी प्राशण हो जाएंगे और जो शॉट से रहेंगे। तो आई दोस्तों बात करते हैं, दोस्तों आप शुर्भी को बता दें कि भगवान शुनिदेप कर्मों की दाता है, दोस्तों सुनिदेप का नाम हर देवले ताओं में आता है, जो दोस्तों हिंदू धर्म में भगवान शुनिदेप को शबसे शरुशेच मानते हैं, कि दोस् देर उनकी परिक्षा होती है जो कि आपको भी परिक्षा का श्रामना करना पढ़ा है पिछले श्रमे लेकिन दोस्तों अब श्रमे आ चुका है जब भगवान शुन्डेव आपके अच्छे कर्मों का फल देने वाले हैं और आपके भागी में आपकी कुंडुली में यह जो ल शारी बदला होंगे आपको बता दे कि दोस्तों याश में कलात्मक करिया कलापों में और उर्ची पुर्ण कारियों में शुखत दिन आपका वईतिद होगा फौन कॉल दोवारा आपको महत्मुष्टना मिलनेश की शंबावना बन रही है जो कि दोस्तों आपकी आर्थी से बगवान शुनदेव के शिर्वास से शमय बहुत यनुकुल होगा बच्चों की किसी समिच्या का शमधान मिलने से भी आप रहात की शांस लेंगे और अपने व्यक्तिकत गतिद्यों पर भी ध्यान दे पाएंगे प्रौप्री शमधी कोई निरले लेने जा रहे हैं तो दो प्रभाव करना तो बहुत यह अनुकुल सी बात है जिए दोस्तों आप शुवारती होना भी आपके लिए जरू होता है अपने परतिवा और रोगताओं को निखारने के लिए यह बहुत ही उचित है तो दोस्तों शमय का आप शदीपयों करें बहुत शुनदेव आप शु कहते हैं आने वाले दस दनों में गरत्तियां आपके लिए आत्म बुजरों का अश्रिवाद आप पर बना रहेगा शाधिशा दोस्तों यश में बगवान शुनदेप का भी आश्रिवाद आपकी जुनकाल पर होंगे कुछ समय धार्मिक नमाजिक सम्मदित गतिद्यों में भी वैथित करें इनसे आत्मिक और मानसक्षांति की प्राप्ति हो अब यह कारिकर ने ताकी शुनदेव की नजरों में अब बश्क देए जैसे के अपने से नीचे वरक के विख्थियों अर्शाई लोगों जिन पर शुनदेव का पर कौ काम कर रहा है दोस्तों इसी लोगों पर आप अपने योगदान दें जिनसे भगवान शुनदेप की आपके जुनकाल में किरपा बर्षाएंगे जी दोसों, हम आप शुक को बता दें कि अपने जुनकाल में आने वाली दस दिनों के अंदर बहुत ही आप उत्तम शमे पराप्त करने वाले हैं साथी साथ दोसों आने वाली दस दिनों के अंदर श्रकार्तमक देंचेरा रहेगी आपकी बहुती प्रेशानियां निकल जाएंगी हल हो जाएंगी किजी नईदे की मित्रिया फिर इस्तिदार के इशाद बने हुए खराप्ष रमदों में भी दोवरा मदूरताएंगी बगवान शुनदेप के शिर्वाश ची ये शारी कारी श्रमब होंगे आप उपने आपको काफी हद तक तना मुप्त भी यश्मे महशुष करने वाले हैं क्यों दोस्तों आप शिवी के जियोनकाल में बहुती शकारतमुक बदलाव यश्मे देखने को मिल रहा है हम आप शिवी को बिता दे कि बगवान शुनदेप के शिर्वाश ची ये शुमे कोई भी निरले दिमाग शिले वरना दोस्तों भानों में बहकर नुक्षान भी कर शकते ही तो इन बातों का ध्यान रखें अचानक शे ही कोई रखी हुई पेमेंट आने शे या पिर जो भी पेमेंट आपकी फंशी है वो आने शे कोई काम आपकर बन सकता है और आप इन से तराव मुक्त भी महसूर करेंगी दोस्तों आपको बिता दे कि आने वाले दस दिनों के अंदर आपको भगवान शुनदेब के शिरवाज शे बहुत शारी लाब के मुक्य मिलने वाले हैं आर्थिक तंगियां आपके खत्म होने वाले हैं और भरपूर उडजा और शकार्तमक महशूर से में आप करेंगे घर में उत्वक का महर रहेगा अगर अस्तान प्रवर्तन की योजना बना रहे हैं तो दोस्तों इनके लिए शमय उच्ट होगा हम आप शिरव को बिता दे कि दोस्तों बगवान शुनदेब आने वाली दस दिनों के अंदर आपको कुछ वेश से सावधनिया रखने को कहती ह है छे विशिज बातों को आपको ध्यान रखना होगा जैसे कि दोस्तों शमय धैर और शांती पुर्णतर के शिवेतित करने का है इसलिए दोस्तों किसी मित्र या पिर भाई के साथ शमन्त खराब होने की असंका लग रही है इसका आप ध्यान रखें जैसे दोस्तों इसका नकार्तम अश्वर आपकी कार्चंता पर पड़ सकता है तो सबसे महत्पून चीज है कि आप इस बात पर सबसे ज़्यादा गौर करें जी दोस्तों संतान पक्ष खुले कर मन में कुछ चिंता रहेगा कुछ शमय उनकी समस्याओं के शमधान के लिए ज़रूर निकालें वि बहुत यदा पहस्तावा होगा तो दोस्तों इसका भी ध्यान रखें जे दोस्तों इसको प्रांथ बगवान शंदेव कि श्रवाश्य आपके वयुशाय के लिए समय बहुत यच्छे हैं लाब के नईने मूंके तो आपको कुलेंगे शाती आपको हर जगर से सपोर्ट भी म दोस्तों कभी उतना ना सोचे हैं जिनसे आपका मनोवल बिगर जाए दोस्तों क्यों हो उतना की कभी अंधेरा नहीं होता जी दोस्तों तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखें अपने जुनकाल में बिल्कुल भी चिंता ना करें तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज के यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है अच्छा लगाद दोस्तों वीडियो को लाइक करें और इस दिर्जान कारे के लिए चैनल को भी स्ब्सक्राइब कर लें धन्यवाद आप शवी का दिर शुब रहे